आईसीडीएस सुपरवाइजर, आंगनवाड़ी वर्कर्स व हेल्पर एसोसिएशन ने प्रदेश सरकार से मांग की है कि श्रम योगी योजना के अलावा आंगनवाड़ी कार्यकर्ता जो 40 वर्ष की आयु से ऊपर है, उनके लिए जीवन सुरक्षा नीति बनाई जाए। एसोसिएशन की प्रदेश वरिष्ठ उपाध्यक्ष कृष्णकांता कंवर ने सरकार से ये भी आग्रह किया है कि आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को सेवानिवृत्ति के पश्चात पेंशन की सुविधा भी प्रदान की जाए।
आईसीडीएस सुपरवाइजर, आंगनबाड़ी वर्कर्स एवं आंगनबाड़ी हेल्पर्स एसोसिएशन की प्रदेश वरिष्ठ उपाध्यक्ष कृष्ण कांता कंवर ने आंगनबाड़ी वर्कर्स एवं हेल्पर्स के भविष्य को लेकर चिंता जताई है। कृष्णकांता कंवर ने कहा कि कोरोना काल में आंगनबाड़ी वर्कर्स की डोर टू डोर ड्यूटी लगाई गई और वर्कर्स ने ऐसे में घर घर जाकर लोगों से जानकारियाँ भी एकत्रित की, साथ ही इस वैश्विक महामारी के बारे में भी जागरूक किया। लेकिन सरकार द्वारा ऐसा कोई भी प्रावधान आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के लिए नहीं किया गया है जिससे उनका भविष्य सुरक्षित हो। दुर्घटना की स्थिति में सरकार द्वारा कोई गारंटी नहीं ली जाती, जबकि सरकार की योजनाएँ पात्र व्यक्तियों तक आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं द्वारा ही पहुंचाई जाती है। उन्होंने सरकार से आग्रह किया है कि श्रम योगी योजना के अलावा आंगनबाड़ी कार्यकर्ता जो 40 वर्ष की आयु से ऊपर हैं, उनके लिए जीवन सुरक्षा की नीति बनाई जाए और सेवानिवृत्ति के पश्चात पेंशन की सुविधा भी प्रदान की जाए।
जैसा कि सभी को ज्ञात है कि कोविड 19 जो एक ऐसी वैश्विक महामारी है जिसका सामना पूरा विश्व इस टाइम कर रहा है, तो हमारी सरकार से ये मांग है, एक गुजारिश है कि आंगनबाड़ी वर्कर जो है पूरे भारत में और हिमाचल में भी पूरे उस पर काम कर रही है, कोविड नाइन्टीन पे काम कर रही है। कोविड नाइन्टीन का जो ये है कि भाई डिपार्टमेंट ने जैसे ड्यूटी लगाई, अब हमने न्यूज़पेपर में तो सिर्फ यही पढ़ा, देखा, यही पढ़ा, यही बताते हैं कि आशा वर्कर और हेल्थ वर्कर कर रहे हैं, सिर्फ हेल्थ डिपार्टमेंट कर रहा है, ऐसा नहीं है। आंगनबाड़ी वर्कर जो है हमारी हिमाचल प्रदेश से इसके लिए काम कर रही है, लोगों की ट्रैवलिंग हिस्ट्री से लेकर होम क्वारंटाइन तक इसमें काम किया है। इवन की सुबह सात बजे से लेकर रात की सात बजे तक पैदल चल चल कर लोगों के door to door anganwadi worker ने काम किया है। तो उसके लिए हम प्रशासन से और सरकार से मांग करते हैं कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं का भी इस उसमें ध्यान रखा जाए। इवन कि स्वास्थ्य कार्यकर्ता और आशा वर्कर को लाइफ इंश्योरेंस दी गई है, तो ऐसा हमने कहीं भी रिटर्न हमारे लिए नहीं आया है कि इसमें जो है लाइफ इंश्योरेंस का आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के लिए भी कोई प्रावधान किया गया है।
Bureau report, city channel, Shimla.